लेबनान का हिजबुल्ला इस्तित्प का खत्रा बन चुका है गाजा युद्ध के बाद से हिजबुल्ला तेलवीव पर इतना हावी हो जाएगा ये खुद इस्तित्प का खत्रा बन चुका है पूरी तरह से नाकाम रही गाजा में जहां हमास दुबारा से अपने पैर पसार रहा है वहीं उत्री बॉर्डर पर हिजबुल्ला अपने हमलों से IDF को दहला रखा है अब हिजबुल्ला ने IDF के ओपर दो बहुत बड़े हमले की हैं एक हमला अल-बयादा में आधी रात को करीब एक बज़े हुआ जिसमें हिजबुल्ला ने इस्रैली सैनिकों पर जम कर बंबारी की वहीं दूसरा हमला अल-मल्किया साइट पर हुआ यहां हिजबुल्ला ने IDF के ओपर भारी गुला बारूद दागा इसके अलावा मैजबुआ सेटल्मेंट पर भी हिजबुल्ला ने रौकितों का एक जब्था फायर किया दोपहर में करीब एक बचकर बीस मिनट पर हिजबुल्ला ने एन याकोफ सेटल्मेंट पर कई रौकिट फायर किये और इसके बाद अल अबबाद मिलिटरी साइट पर हिजबुल्ला ने तावड तोड गोला बारूद फायर किया हिजबुल्ला का कहना है कि इस हमले में IDF को भारी नुकसान हुआ है हिजबुल्ला के मुताबिक उसने शीबा फार्म्स में जबडीन और अल रमाथा साइट पर कई राउंड रौकिट फायर किया है और इससे ठीक एक घंटा बाद हिजबुल्ला ने अबू दजाज हाइट्स पर भी एक बड़े रौकिट हमले का दावा किया हिजबुल्ला का कहना है कि उसने बेरिया बैरेक्स पर नॉर्धन कमांड के प्रमुक एर डिफेंस मिसाल बेस पर हमला किया है हिजबुल्ला ने दावा किया कि उसने यहाँ पर आईडियेफ के उपर कत्युशा रौकिट का एक जथा दाग दिया वहीं इस्राइली मीडिया ने खबर दी है कि सफाद में कई धमाके सुने गए हैं और जिस अलाके में यह धमाके हुए वहाँ पर 50,000 सेटलर्स रहते हैं जो अब सुरक्षित शेल्टर ढूंड रहे हैं इस्राइली मीडिया का ये भी कहना है कि सफाद में हुए धमाकों की वज़े से आग लग गई वहीं दूसरी तरफ इस हमले का एक वीडियो भी वारल हुआ है इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि लेबनान की तरफ से रात के अंधेरे में कई रॉकेट्स फायर हो रहे है और इस्राइल का एर डिफेंस सिस्टम इन्हें इंटरसेप्ट कर रहा है आपको बता दे कि इस अटेक से पहले आइडियो ने दक्षणी लेबनान के अल नकौरा में एक ड्रोन स्ट्राइक की थी जिसमें लेबनान के दो लड़ाके मारे गए थे ये दोनों ही मोटर साइकल पर सवार होकर जा रहे थे तब ही आइडियाफ का एक ड्रोन इनके उपर आकर फट गया